Hello friends, मैं हूं ranjeet sir और आप देख रहे हैं RK coaching online classes. आज के इस वीडियो में आप सभी को जो Jharkhand Board द्वारा Model Set 4 जारी हुआ है उसका आज मैं गणित मैथमेटिक्स आज आप सभी के साथ डिस्कस करूंगा। फुल डिटेल्स में आज आपको एक्सप्लेन करके मैं बताऊंगा। आपका जो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है 14 तक, 1 to 14 A to Z solution आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं। और दोस्तों, आप चाहते हैं इस PDF के लोड करने के लिए तो PDF का जो लिंक है, डाउनलोड लिंक, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ दे दूँगा। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जो है इसको लोड कर लेंगे। लोड तो कर लेंगे दोस्तों, लेकिन ये बिना पासवर्ड के खुलेगा नहीं, पासवर्ड लगा हुआ है इसमें। तो प्लीज़ आप पासवर्ड को जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखेंगे, क्योंकि आपको मैं बीच में कहीं भी पासवर्ड बता सकता हूँ। तो दोस्तों, आप बिल्कुल केयरफुल होकर के देखिएगा और मैं आपका पूरा क्लीन एकदम बताऊंगा, किसी भी तरह के आपको कहीं डाउट नहीं रहने दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जितने भी झारखंड के बच्चे हैं जो बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं उनको आप शेयर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मैं वीडियो को शुरू कर लेता हूं और आपको एक मैं सजेशन देता हूं कि जितना भी अभी तक मैंने वीडियो लोड किया है सेट 1, सेट 2, सेट 3 का, सारे सब्जेक्ट का, ऑल सब्जेक्ट का मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, full solution, A to Z solution. ठीक है, तो अगर आप अभी तक नहीं देखे हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल पे विजिट कीजिए, वहाँ पे जाइए और एक <clears throat> playlist है मेरे चैनल पे RK coaching online classes, आप सर्च कर लीजिएगा। ठीक है, और आपको वहाँ पे जो है प्लेलिस्ट मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में आप जाएंगे तो Jharkhand board, JAC board class 10th है ना, model set solution all subject paper होगा, आप उसमें क्लिक करेंगे, सारा वीडियो आपको एक साथ मिल जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप ये काम ज़रूर करेंगे। तो सेट 1, सेट 2, सेट 3, सेट 4 और अभी जो सेट 5 आएगा उसका भी मैं सॉल्यूशन आपको कराऊंगा। तो बिल्कुल आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे साथ जुड़ जाइए। तो दोस्तों चलिए मैं वीडियो को शुरू करता हूं, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा नहीं तो। <clears throat> चलिए यहाँ देखिए, मैं इससे पहले जो है सेक्शन ए आपका खंड ए करा चुका हूँ, फुल डिटेल्स कराया हूँ। ठीक है, अभी मैं इसका सेक्शन ए का जो है आपको पूरा एक्सप्लेन नहीं करूँगा, नहीं तो बहुत टाइम लग जाएगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी इसका सेट 4 का जो है सेक्शन ए का वीडियो फुल एक्सप्लेन करके पूरा आपको कोई डाउट नहीं रखते हुए, ठीक है, मैं एक वीडियो लोड कर चुका हूँ, प्लीज़ आप उसको देख लीजिए। ठीक है, चलिए मैं यह आंसर बताऊंगा सभी का और बाकी जो आपका सेक्शन होगा उसको एक्सप्लेन करेंगे डिटेल में।
लेकिन सेक्शन ए को छोड़कर। देखिए 140 का अभाज्य गुणनखंडों का गुणनफल निम्न में से कौन सा है। दोस्तों इस तरह का क्वेश्चन एक एग्जाम में निश्चित है कि आना ही आना है, तो इसका आंसर क्या हो जाता है आपका फर्स्ट हो जाता है। चलिए यहाँ पे देख लीजिए 2 नंबर, ये भी एक इस तरह का क्वेश्चन आपका आने वाला है, लेकिन ये नहीं आएगा, ठीक है, कुछ करके रहेगा। तो देखिए ये तो एक शख्स को कहीं पे काट ही नहीं रहा है, ठीक है ना, तो नहीं काट रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। शून्यकों की संख्या क्या है, 0 है। चलिए तीसरा नंबर देख लेते हैं हम, निम्न में कौन द्विघात समीकरण है। तो यहाँ पे द्विघात समीकरण जो है दोस्तों पहला ही द्विघात समीकरण है, ठीक है। और बाकी अगर इसका पूरा डिटेल्स चाहते हैं तो मैं वीडियो जो हमारा सेक्शन 1 का है आप उसको जा कर के देख लीजिए, है ना। खंड ए मैं बना चुका हूँ पहले, फुल डिटेल्स में आपको एकदम क्लियर करके बना बना करके दिखाया हूँ, तो प्लीज़ आप देख लीजिए उसको, ठीक है। यहाँ पे केवल मैं आपको आंसर बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है tan 65 degree और cot 25 degree का मान। तो देखिए दोस्तों कभी भी इस तरह का रहता है तो आपका आंसर हमेशा 1 आता है, और अगर जब इसी को लिख दे ऐसे माइनस करके तो बाई में न रहे तो उसका 0 आंसर होता है। अब देखिए समांतर श्रेणी, ठीक है, तो 10 में से 4 घटा लीजिएगा 6 आ जाएगा, ठीक है। A1 है 4, A2 है 10, तो d is equal to क्या होता है A2 minus A1 कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है आर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। तो दोस्तों वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो अर्ध कह दिया तो आधा लगा दो, ठीक है। और अगर वृत्त का क्षेत्रफल पूछे तो सिर्फ ये वाला पाई आर स्क्वायर रख देना, लेकिन यहाँ पे अर्धवृत्त पूछा है इसलिए 1/2 लगा दिए। अब चलिए <clears throat> यहाँ पे देख लीजिए निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार कौन सा अंत है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे <clears throat> 6 का बटे 15 है, ठीक है, तो ये दशमलव प्रसार इसका शांत है। तो क्यों शांत है आपको थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, और वीडियो देख लीजिए आप पहले का पूरा एक्सप्लेन करके बताया हूँ पूरा डिटेल्स। 3 × 5, देखो 3 3 कट जाएगा, <clears throat> बच जाएगा 2/5। तो देखो हर में, ठीक है, डिनोमिनेटर में जब भी 2 का पावर n और 5 का पावर अगर m आ जाए या दोनों में से कोई एक आ जाए तो दशमलव प्रसार कैसा होता है, शांत होता है। ये रूल्स है, आप वीडियो सेक्शन 1 देखिए मेरा, ठीक है, वहाँ पे पूरा एकदम 100% आपको क्लियर करके बताया हूँ। संख्या 6, 72 और 120 का मसा क्या होगा, तो 6 होगा दोस्तों, ठीक है। तो देखिए द्विघात बहुपद इतना का शून्यक होगा तो 0 - 2 होगा, ये होगा। देखिए <clears throat> 10 number, यदि शून्यकों का योग तथा गुणनफल इतना है तो द्विघात बहुपद क्या होगा, तो ये वाला हो जाएगा आंसर। एक बात आपको बताते हैं, ये अल्फा है और ये बीटा है, ठीक है। एक फार्मूला होता है, मैं आपको द्विघात बहुपद का एक फार्मूला लिख करके बता देता हूँ। ये होता है आपका एक्स स्क्वायर, क्या होता है दोस्तों, एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है। X square plus सॉरी ये प्लस नहीं होगा, x square minus alpha plus beta into x, और ये फिर हो जाएगा प्लस अल्फा इंटू बीटा, ये फार्मूला होता है। या इस पर अल्फा और बीटा का वैल्यू बिठाइएगा तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आता हूँ मैं 11 नंबर में। यदि विविधकर d है ना ग्रेटर देन 0 हो तो इनमें से मूल क्या होगा, काल्पनिक होगा दोस्तों, ठीक है। तो मैं बार बार बोल रहा हूँ कि अगर आप मेरा सेक्शन ए नहीं देखे हैं मैथ का फोर्थ सेट का, तो प्लीज़ आप जा कर के देख लीजिए, पूरा डिटेल में बताया हूँ दोस्तों। यहाँ पे वीडियो लंबा होने की वजह से मैं आपको केवल आंसर बता रहा हूँ, ठीक है। तो कॉसेक थीटा बराबर कर्ण बाई लंब होता है, ठीक है। चलिए देखिए <clears throat> यहाँ पे इसको भी सॉल्यूशन करके मैं आपको बताया हूँ, आंसर करेक्ट है इसका, और ये भी सॉल्यूशन करके बताया हूँ कि कैसे आएगा, ठीक है, आप देख लीजिएगा। 15 का देखिए tan 45 degree का वैल्यू 1 होता है और cot 45 का भी वैल्यू 1 होता है। <clears throat> Cos 90 minus theta यानी कि साइन थीटा, ठीक है। देखिए निम्न में से दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, तो 360 माइनस थीटा बटे 360 पाई are square होता है, ठीक है। आंसर ए करेक्ट हो जाएगा। 18 का क्या होगा, इनमें से गोला का क्षेत्रफल कौन है, तो 4 पाई are square है। <clears throat> अर्ध गोला पूछ लेता, आधा कर लेते इसका, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए वर्ग अंतराल इतना इतना का, दोनों को जोड़ करके 2 से भाग दे दीजिएगा, 50 आ जाएगा। एक थैले में लाल देखिए 3 और 5 8 कुल गेंद हो जाएंगे, तो लाल पूछा है इसलिए आप अनुकूल परिणाम आपका 3 हो गया, कुल परिणाम 8 हो गया। तो प्रायिकता बराबर क्या होता है फार्मूला, अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम, तो ये 3/8 हो जाएगा। <clears throat> अभी देखिए हम पीछे बात किए थे, यही फार्मूला है, ठीक है, कि 2 का पावर n और 5 के पावर m के रूप का होता है तो दशमलव प्रसार <clears throat> शांत होता है। चलिए मैं देखता हूँ यहाँ पे 22 नंबर का जो है फिल इन the blanks है, और द्विघात बहुपद जो a x square plus b x plus c और इसके शून्य का अल्फा और बीटा है, तो alpha into beta is equal to, तो alpha into beta is equal to c by a होता है। अगर अल्फा प्लस बीटा अगर आपसे पूछ लेता तो आप क्या लिखते, माइनस बी बाई ए लिखते, लेकिन पूछा क्या है, ये होगा आंसर सी बाई आपका ए, इंटू पूछा है ना, तो अगर योग पूछेगा तो ये वाला लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए मैं इसको फुल एक्सप्लेन करके बताया हूँ कि भाजक बराबर है ना भाज्य बटे भागफल माइनस क्या होता है, शेषफल होता है। तो आप प्लीज़ वीडियो को देखिए मेरा सेक्शन ए को, ठीक है। देखिए भुजाओं की समान संख्या वाले दो बहुभुज समरूप होते हैं यदि उनके संगत कोण बराबर होते हैं, ठीक है ना दोस्तों। तो चलिए आंसर आपको बराबर फिल कर लेना है। किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए है और सर्वांतर जो है डी है, तो अगला पद होता है, ठीक है, तो 7 होता है। क्या होगा, 7 होगा। फॉर्मूला होता है आपको अगला पद निकालने का, A2 बराबर होता है फार्मूला ए प्लस डी हो जाएगा, रख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे ए का वैल्यू 5 है और डी का वैल्यू 2 है, तो 5 और 2 7 हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं किसी वृत्त की स्पर्श रेखा उसे एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है। स्पर्श रेखा देखिए कहीं पे भी, सॉरी, स्पर्श रेखा कहीं पे भी आप एक स्पर्श रेखा बनाइएगा इस तरह से, ठीक है, तो एक ही बिंदु पर कट करेगा। अब देखिए यहाँ पे आपका जो 28 नंबर क्वेश्चन है, 28 नंबर का जो है, किसी त्रिभुज की एक भुजा है ना के समांतर खींची गई रेखा अन्य दो भुजाओं है ना समान अनुपात में, किस अनुपात में, समान अनुपात में, तो फिल हो जाएगा समान। वृत्त के केंद्र पर कोण थीटा अंतरित होता है तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होता है थीटा बटे 360 पाई are square होता है। शंकु के छिन्नक का आयतन जो है 1/3 पाई एच r1 का स्क्वायर प्लस r2 का स्क्वायर प्लस r1 into r2 होता है। तो दोस्तों आप ये फिल कर लीजिएगा, ठीक है, और याद कर लीजिएगा क्योंकि इससे क्वेश्चन तो रहता ही है और आपका एग्जाम में हेल्प होगा। फार्मूला नहीं याद रहेगा आपको शंकु के चिन्ह का तो आप जो है गड़बड़ा जाइएगा। चलिए अब यहाँ पे देखते हैं गुणनखंड विधि से x² minus 3x minus 10 द्विघात समीकरण का मूल ज्ञात करें। दोस्तों आपको क्या करना रहता है कि सबसे पहले यहाँ कुछ नहीं है तो 1 है, ठीक है, 1, तो इसको और इसको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा। जैसे 10 है तो 10 आ गया, तो 10 का आप क्या करेंगे, इसका गुणनखंड कर लेंगे, 2 5 जा 10, तो आपको सिर्फ 2 और 5 मिलने वाला है। तो हम ऐसा इसको बीच वाले टर्म को ये और ये एज it is लिखते हैं, ये मिडिल टर्म को जो है हमको <clears throat> add या सब्ट्रैक्ट करने पर क्या आना चाहिए, -3 आना चाहिए, ठीक है। तो और उसी को मल्टीप्लाई करने पर क्या आना चाहिए, तो -10 आना चाहिए। तो देखिए 5 है ना, -5 प्लस 2 है तो क्या हो जाएगा, -3 आ जाएगा। और यहाँ पे कितना हो जाएगा, अगर इसी को हम मल्टीप्लाई करते हैं तो 10 हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कॉमन लिए एक्स एक्स, यहाँ भी एक्स इसमें है, इसमें भी एक्स है, कॉमन ले लिए तो x into x minus 5 बचा, ठीक है। और 2 2 दोनों में कॉमन मिल रहा था, ये और ये कभी भी आपका सेम होना चाहिए। और कॉमन लिया हुआ कब सही समझा जाता है, जब आपका मल्टीप्लाई करने पर वापस वही चीज़ आ जाए। देखिए x into x करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, और x into -5 करेंगे तो -5x और 2 इंटू एक्स करेंगे तो 2x और 2 5 जा 10, तो माइनस है तो -10 हो जाएगा। तो देखिए दोनों में से एक ठे ले लेते हैं हम लोग, x minus 5 ले लिए, बचा क्या, बच गया आपका x plus 2 बच गया। तो देखिए x plus 2 को ले लिए, यहाँ पे इक्वल 0 डाल दिए, ठीक है। अब x minus 5 is equal to 0 लिए, ठीक है। आप समझिएगा, x ऐसे समझिए इस तरह से, ठीक है, x minus 5 is equal to 0। तो अगर मान लीजिए हम x का वैल्यू अगर निकालते हैं तो इधर इक्वल है ना, देखिए इक्वल के इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है, और फिर प्लस है तो इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा। तो हमें दो वैल्यू मिला 5 और -2, है ना। दिए गए समीकरण के क्या मूल है, 5 और -2। चलिए अब यहाँ पे आप देख रहे हैं ये बहुत ही VVI question है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये बहुत ही VVI question है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए इसके साथ क्या मल्टीपल है, 15 कॉट ए। तो सबसे पहले आप ये जो इसके साथ मल्टीपल है कॉट ए के साथ, उसको ये डिवाइड में आ जाएगा। तो देखिए कॉट ए बराबर क्या होता है फार्मूला, बी बाई पी होता है। एक अगर मैं फिगर बना रहा हूँ आप देख लीजिए, ये जो है आपका ABC कोई, ठीक है, एक त्रिभुज है, तो ये P होता है, ये B होता है और ये H होता है, ठीक है, परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनियस। तो B by P, तो B by की क्या रहा है, B है आपका यहाँ पे देखिए AB बटे BC है ना, तो इसमें समझिएगा आपका इसके अनुसार फिर हो जाएगा B by P, यानी कि BC by AB हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा इसके अनुसार, ठीक है। तो वैल्यू आपको क्या मिल गया, B का 8 है और P का क्या मिला 15, ठीक है। चलिए आगे हम आते हैं। तो ये सब इतना नहीं मानना है आपको, ठीक है, आपको जो नहीं दिया हुआ है उसको आप सीधे निकाल लीजिएगा। तो क्या नहीं दिया हुआ है, तो आपका जो फिगर हम बनाए थे उसमें आपका h नहीं दिया हुआ है। तो h is equal to क्या होता है formula, h is equal to होता है अंडर रूट, ठीक है, p square plus b square. साधारण फार्मूला लगा करके आप निकालेंगे। अब देखेंगे ये हमारे पास p का वैल्यू कितना था, ठीक है, तो p का वैल्यू जो था, एक बार p का वैल्यू जो है देख लेता हूँ मैं, b का वैल्यू जो है 8 है और p का वैल्यू कितना है, देखिए b का वैल्यू 8 है और p का वैल्यू 15 है। तो आप इस तरह से h का फार्मूला लगा करके और यहाँ पे निकाल लीजिएगा, है ना। क्या बोले, p square plus b square, ठीक है। तो <clears throat> ये निकाल लेंगे तो कितना आ जाएगा, अगर मान लो हम बैठाते हैं, चलो आगे बैठा करके मैं दिखाता हूँ। ये <clears throat> हो गया आपका 8 का स्क्वायर प्लस 15 का स्क्वायर, ठीक है। तो 8 8 जा कितना हो जाएगा 64, और ये हो जाएगा 225। दोनों को ऐड करने पर कितना आ जाएगा, 289 आ जाएगा, 289, ठीक है। तो 289 का अगर हम निकालेंगे तो देखते हैं कितना आता है, आगे देखते हैं हम, ठीक है, 17 आएगा। तो h is equal to हमको क्या मिल गया, 17। तो अब देखो साइन ए पूछा है तो सब तो मालूम हो गया, sine A is equal to क्या होगा, फार्मूला होता है sine A is equal to P by H, ठीक है। तो देखिए पी का वैल्यू मेरे पास कितना था, 15 था, एच कितना आया, सॉरी 15 था, ठीक है, एच कितना आया मेरे पास, 17 आया। तो इस तरह से आप लिख लीजिएगा, सेक का वैल्यू होता है, ठीक है। तो देख लीजिएगा दोस्तों, इस तरह से आप प्रूफ कर लीजिएगा। अब देखिए बिंदुओं के बीच की दूरी, तो यहाँ पे तो बिंदुओं के बीच की दूरी लिख दिया गया, दूरी सूत्र जो है आपको देखिए A B is equal to, देखिए क्या होता है, मैं यहाँ पे फार्मूला लिख देता हूँ, x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का होल स्क्वायर, ठीक है। ये फार्मूला होता है दूरी सूत्र, ये इसमें बिल्कुल फिट बिठा दिए। x1 का वैल्यू क्या हो गया मेरे पास, 1 हो गया, x1 is equal to 1, y1 is equal to क्या हो गया 5, और x2 is equal to क्या हो जाएगा दोस्तों, तो 2, और y2 is equal to क्या हो जाएगा 3। तो आप इस तरह से ध्यान दीजिएगा। अब इस फार्मूला में पुट कर रहे हैं, x2 का वैल्यू क्या है मेरे पास, तो x2 का वैल्यू 2 है, 2 माइनस 1 करेंगे, है ना, क्योंकि फार्मूला में x1 है तो x1 का वैल्यू क्या है हमारे पास 1 है, का whole square plus y2, y2 कितना है 3, ठीक है, और y1 कितना है 5 है, तो -5 हो जाएगा। ये देख लीजिए A B is equal to निकाल रहे हैं, 2 में से 1 जाएगा 1, और यहाँ पे 3 माइनस 5 करेंगे तो -2, तो 1 का स्क्वायर अगर किया जाए तो 1 आएगा और 2 का स्क्वायर किया जाए तो 4 आएगा।
ठीक है, कितना आएगा दोस्तों यहाँ पे 4 आएगा। तो ये देखिए 4 हो जाएगा, अंडर रूट √5 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, √5 हो जाएगा। चलिए आगे आता हूँ मैं। तो इस तरह से ए बी का वैल्यू जो है हमारे पास कितना आ गया है, तो इतना आ गया। देखिए यहाँ पे आपको वैल्यू बिठा करके बता दिया गया है, यहाँ पे साइन कॉस टेन तीनों है, ठीक है। तो अगर तीन याद हो तो आपको सब चीज़ याद हो जाएगा। सबका उल्टा एक दूसरे का होता है, साइन का उल्टा कॉस होता है, ठीक है। और अब देख लीजिएगा यहाँ पे साइन का कॉसेक, देखिए यहाँ पे वैल्यू बिठाया गया है और आप इसको अच्छे से सोल्व किया गया है, कोई दिक्कत नहीं है, आप सोल्व कर लीजिएगा। चलिए देखिए यहाँ पे अब ये जो है आपका एक दिया हुआ है जो प्रश्नानुसार जो है स्पर्श बिंदु पर स्पर्श रेखा की त्रिज्या लंबवत होती है, ठीक है। तो ये देखिए आपका जो है यहाँ पे बना दिया गया है, ठीक है। तो आप इस तरह से निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये क्वेश्चन जो है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है दोस्तों। कौन सा नंबर क्वेश्चन है, 35 नंबर, ठीक है। देखिए मैं आपको फिर से एक बार 35 नंबर जो क्वेश्चन है इम्पोर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो चलिए मैं आगे आता हूँ और ये देखिए इसका आंसर जो है इतना है। फिगर आप बनाना होगा तो बना लीजिएगा साइड में कहीं पे। अब देखिए पूरा हल किया है कि हम जानते हैं, ठीक है, क्या जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं, है ना। तो ये देखिए आप पढ़ लीजिएगा क्वेश्चन को, क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो होता विकर्ण AC के मध्य बिंदु के निर्देशांक, है ना, विकर्ण BD के मध्य बिंदु के निर्देशांक कर दिया, यहाँ पे निकाल लिया, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपकी ABCD दिया हुआ है, तो ABCD में से आपको ये कर लिया 6 प्लस, है ना, 9/2 1 प्लस 4/2, यानी कि इसको और इसको ले लिया विकर्ण, ठीक है। अगर मान लो मैं ये बनाता हूँ, ठीक है, तो विकर्ण क्या क्या होगा, मान लो हम कहीं पे भी लेंगे ABCD, ठीक है, तो ऐसे डायगोनल होगा, ठीक है। तो आपका ए के साथ आपको सी के साथ जाना होगा, ए और सी में, और बी और डी में जाना होगा, ठीक है। तो यहाँ ए सी और बी के साथ किसे, डी में, तो वही आपको x1 plus x2 बटे 2 और y1 plus y1 sorry y1 plus y2 बटे 2 का फार्मूला भिड़ा लेना है, ठीक है। तो इस तरह से आपका जो है वैल्यू निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे <clears throat> p is equal to क्या आ गया, 7 आ गया। चलिए देखिए यहाँ पे दो वृत्तों की त्रिज्याएं क्रमशः दिया हुआ है, ठीक है। R1 is equal to कितना है, तो 19 है, R2 is equal to 9 centimetre. वृत्त की त्रिज्या जो है हमें निकालना है, ठीक है। तो इस तरह से आप निकाल लेंगे। ये जो है 2 पाई 2 पाई कॉमन है दोनों तरफ, आप देख लीजिएगा कट जाएगा, ठीक है। तो बच क्या जाएगा, R1 plus R2, ये ऐसे कट जाएगा, कॉमन निकलेगा। तो R1 plus R2 दोनों और 2 पाई से भाग देने पर, इतना ज़रूरी नहीं है, आप ऐसे कर लेंगे। देखिए 2 पाई है यहाँ पे इंटू are है, ठीक है, और इधर में क्या है 2 पाई 2 पाई कॉमन है, तो 2 पाई बाहर ले लो, बच गया R1 plus R2 बच गया, क्या बच गया, R1 plus R2 बच गया, ठीक है। तो देखो 2 पाई 2 पाई अगर रहे तो कट जाता है, कैंसिल हो जाएगा, लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आपका जो वैल्यू होगा R1 plus R2 का बैठा लेंगे, तो R1 कितना है 19 है, आप देख लीजिए, R2 कितना है 9 है, तो दोनों को ऐड करने पर क्या आएगा 28 सेंटीमीटर आएगा। थोड़ा इसमें क्वेश्चन जो है उटपटांग उटपटांग दिया है, अच्छा उतना क्वेश्चन नहीं है आपका एग्जाम में, है ना, लेकिन इम्पोर्टेंट है, ठीक है। सारा तो नहीं है, लेकिन जो जो बता रहे हैं उसको ध्यान दीजिएगा। देखिए इस तरह का भी क्वेश्चन आ जाता है आपका AP निकालने के लिए यहाँ पे, है ना, 11वां पद पूछ रहा है, तो ये भी VVI है, इस तरह का भी आप क्वेश्चन कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे कहा है कि 11वां पद ज्ञात करें, यानी कि इसको A1 और A2 मालूम है, तो सार्वंतर भी निकाल लेंगे हम। A1 का वैल्यू -3 है, A2 का वैल्यू कितना है आपका -1/2 है। तो देखिए यहाँ पे सार्वंतर d is equal to निकाला गया है A2 minus A1 करके, तो d is equal to क्या मिला हमें 5/2 मिला, ठीक है। आगे देखिए अब यहाँ पे A11 निकालना है। A11 आप फार्मूला जानते हैं, देखिए ये फार्मूला है निकालने का, ठीक है, AN का फार्मूला है, तो ये फार्मूला में बिल्कुल फिट किया हुआ है, ठीक है। तो आप देखिएगा, जहाँ नहीं समझ में आएगा वहाँ प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा, मैं दोबारा आपको समझा सकता हूँ, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे जो 5/2 आया है, और ये यहाँ पे पहले तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, है ना। देखिए तो ये बच गया 25 हो जाएगा, 25 माइनस आप 3 करेंगे तो आपका आ जाएगा 22। तो A11 is equal to कितना आया 22। यदि इतना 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 और इतना का मान ज्ञात करें दोस्तों, ये सब थोड़ा सा क्वेश्चन जो है ना आपके बुक से ये नहीं है, थोड़ा सा है बुक से ही, लेकिन इसको थोड़ा का टिपिकल कर दिया है इधर उधर करके। देखिए 140 का ये गुणनखंड होता है, ठीक है, 2 5 है ना, 2 5 हो 7, तो देखिए 2 2 आया आपका, 5 आया और 7 आया है, अतः 2x², ठीक है, और 5 का पावर 1 हो गया और 7 के पावर 1 हो गया, ठीक है। तो 2 का पावर क्या है 2 थे, और 5 के पावर 5 तो एक ही ना आया है, और 7 का पावर 1। तो देखिए इसको फर्स्ट मान लिए, इसको सेकेंड मान लिए हैं, ठीक है। तो समीकरण 1 व 2 से x बराबर हमको क्या मिल गया 2, x के जगह में क्या आ गया तो देखिए 2 आ गया, और y के जगह में क्या आ गया तो 1, और z के भी जगह में 1 आ गया है। तो इसलिए x plus y plus z is equal to 2 1 plus है ना देखिए 2 1 + 1 is equal to क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। तो ये आपका दोस्तों आंसर हो गया। चलिए मैं आगे आता हूँ। एक पासे को एक बार फेंकते हैं, 4 से बड़ी संख्या प्राप्त होने की प्रायिकता। तो एक पासा में 4 से बड़ी संख्या क्या हो सकता है, 5 और 6 दो ही हो सकता है, ठीक है। और एक पासा में कुल संख्या कितना होता है, 6 होता है, ठीक है। तो प्रायिकता बराबर निकाल लेंगे हम, तो 2 बटे क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। देखिए इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप लिख भी सकते हैं। तो 2 एकम 2, तो प्रायिकता बराबर क्या होता है फार्मूला, ठीक है, अनुकूल परिणाम बटे कुल परिणाम। तो आपका अनुकूल परिणाम 2 था, ठीक है, और कुल 6 था, तो देखिए कट करके 1/3 आ जाएगा। चलिए आपको सेक्शन सी में लेकर के मैं आता हूँ, और ये क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये VVI है, ठीक है, ये VVI question है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये सेट इसी में नहीं पिछले सेट में भी आपका ये क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन को देख लेंगे। 96 का देखिए यहाँ पे गुणनखंड निकाला गया है, आप खंड कर लीजिएगा, ठीक है। आइए आगे मैं आता हूँ। यहाँ पे देखिए HCF is equal to क्या आ गया, 4 आ गया। HCF is equal to क्या आ गया, 4 आ गया, ठीक है। अब HCF into LCM है ना, प्रोडक्ट नंबर, इसको वेरीफाई किया जा रहा है, ठीक है। तो ये देखिए LCM यहाँ पे निकाल लिया गया, ठीक है। तो LCM आप ऐसे भी LCM ज्ञात कर सकते हैं, है ना, और HCF ज्ञात कर सकते हैं। तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि यही फार्मूला लगा करके हम ज्ञात करें, ठीक है, आप ऐसे भी निकाल सकते हैं। जैसे LCM में क्या होगा, जो कि हाईएस्ट होता है, देखिए 2 का पावर क्या, LCM मैं आपको निकाल करके बताता हूँ। 2 का पावर कितना आया है, 5 आया है, सॉरी 2 के पावर कितना है, 5 है। और क्या आया है इनके अलावे 3 भी आया है, मल्टीप्लाई कर लो 3 से, और 101 भी आया है, ठीक है। तो 101 आया है। देखो 2 का पावर 5 करेंगे तो कितना आएगा, 2 2 जा 4, 4 2 जा 8, 8 2 जा 16, 32 आएगा। कितना आएगा, 32 इंटू 3 इंटू 101। तो आप इसको करके देख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए दोस्तों ये 1 कुछ भी नहीं है ये, ठीक है। तो इस तरह से पावर दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, जो भी आएगा वो आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए अब मैं आगे आता हूँ। √7 एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। माना कि √7 एक परिमेय संख्या है, जस्ट इसका अपोजिट मान लिया जाता है, और ए और बी पूर्णांक है, ठीक है ना, जो कि यहाँ पे हम लोग ए बाई बी लिए हैं, ठीक है, और √7 b is equal to a हो गया। तो आप इस तरह से दोनों तरफ वर्ग करने पर हमें प्राप्त होता है, ठीक है। आप जैसे √5 को हल किए थे उसी तरह से इसको भी कर लेंगे, और मैं बहुत अच्छे से समझाया हूँ पीछे का, प्लीज़ आप सब वीडियो को देखिए ताकि आपको सारा चीज़ समझ में आए, ठीक है। देखते हैं यहाँ पे 42 नंबर जो है के किस मान के लिए निम्न रैखिक समीकरणों का कोई हल नहीं है। तो देखिए यहाँ पे आपको निकालना पड़ेगा k का वैल्यू, ठीक है। तो k का वैल्यू निकालने के लिए हमें इसको सोल्व करना होगा। चलिए आगे मैं देखता हूँ किस तरह से आप इसको सोल्व करेंगे। ये देखिए यहाँ पे जो आपका 3x plus y is equal to 1 है, तो 2k minus 1 है ना, इंटू इतना इतना, ये तो दिया हुआ है अभी तक। तो a1 का वैल्यू मेरे पास कितना मिल गया 3, b1 का वैल्यू मिल गया 1 और c1 का वैल्यू मिल गया -1। तो देखिए a2 is equal to क्या हो जाएगा 2k minus 1 और b2 is equal to k minus 1, ठीक है, और c2 is equal to 2k plus 1 minus 2k plus 1। तो ये फार्मूला होता है a1 by a2 b1 by b2 not equal to c1 by c2, ठीक है ना। तो देख लीजिए यहाँ पे ये वैल्यू को पुट किया गया है यहाँ पे, और इस तरह से जो है आपका देखिए निकल करके जो आ रहा है, इस तरह से आप सोल्व कर लीजिएगा इसको, ठीक है। तो 2k is equal to आ गया 2, तो k is equal to क्या निकालेंगे आपका यहाँ से, अगर मान लीजिए हम k is equal to निकालते हैं तो ये 2k is equal to 2 है, यहाँ पे 1 कट जाएगा, ये 2 2 कट जाएगा, ठीक है। इस तरह से आपका जो है, सॉरी यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ 3k minus 2k है तो k आ जाएगा और इधर 3 माइनस 1 करेंगे तो 2 आ जाएगा, ठीक है। ये सब रॉन्ग है, तो k is equal to 2। चलिए उस AP का 31वां पद ज्ञात कीजिए जिसका 11वां पद और 38 है और 16वां पद 73 है। देखिए दोस्तों आपका ये बुक से ही सवाल है और इसको इस तरह से हल करना है आपको। चलिए यहाँ पे क्या है, a11 is equal to 38 दिया हुआ है, a16 is equal to क्या है, इक्वल टू 73 है। क्या है दोस्तों, 73 है। इसको थोड़ा सा आप ठीक कर लीजिएगा, ये 73 है, ठीक है। तो देखिए समीकरण first a11 is equal to क्या होगा formula, a plus 10d is equal to 38, a16 is equal to a15 plus d, एक कम कर लिया जाता है, ठीक है। समीकरण फर्स्ट तथा सेकंड से चलेंगे, ठीक है। देखिए 5d is क्या हो गया 35 और d is equal to क्या हो गया 35 by 5 is equal to 7, तो ये कट जाएगा, ये देखिए 5 7 जा 30 हो जाएगा, ठीक है। तो d is equal to हमको क्या मिल गया 7 मिल गया, d का मान समीकरण फर्स्ट में रखने पर, ठीक है। तो देखिए d का वैल्यू यहाँ पे समीकरण फर्स्ट था a plus 10d, ठीक है, तो d का वैल्यू 7 रख दिया गया। तो इस तरह से <clears throat> जब हम सोल्व करेंगे तो ये 70 आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे इधर प्लस था, इधर ले लाए तो ये क्या हो गया, चेंज हो गया, माइनस हो गया। A is equal to निकाल रहे हैं हम, है ना, जो हमारा वैल्यू था 10 है ना, 7 जा कितना होगा 70 होगा, तो माइनस में है इसलिए -32 आ गया। अब an का फार्मूला हम भिड़ाएंगे और ये 31 यहाँ पे निकल जाएगा मेरा, <clears throat> तो ये 31 कितना निकलेगा 178। आप देख लीजिएगा दोस्तों, इस तरह से जो है आपको हल कर लेना है। ये देखिए सिद्ध कीजिए, यहाँ पे है <clears throat> 1 by से के, ठीक है।
चलिए दोस्तों, पासवर्ड को नोट कर लीजिए आप। पासवर्ड है 9876, 9876 लिख लीजिएगा, 9876, 9876 पासवर्ड है आपका। आप इसे नोट कर लो, नहीं तो फिर से वीडियो आपको देखना पड़ेगा।
से फ्रॉम LHS से हल किया गया है ये 1 plus sec A by sec A, ये तो फार्मूला ही लिखा गया है। 1 को ऐसे ही छोड़ दिया गया, सेक ए को चेंज कर दिया गया 1 बाई कॉस ए में और सेक ए को 1 बाई कॉस ए में। तो देखो यहाँ पे कॉस ए प्लस 1, ठीक है, क्या आ जाएगा कॉस ए प्लस 1, ये बाई यहाँ कुछ नहीं है तो 1 है और इसका कॉस ए का LCM लिया गया और 1 बाई कॉस ए था ही। <clears throat> तो देखिए ये कॉस ए प्लस 1 और ये चौथा पार्ट कहाँ होता है मल्टीप्लाई पहले पार्ट के साथ। तो देखिए पहले कॉस ए चला गया इसके साथ और कॉस ए से कॉस ए क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो <clears throat> बच गया कॉस ए प्लस 1 यानी कि 1 प्लस कॉस ए। 1 बाई में 1 लिखना कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है, ऑटोमेटिक 1 होता है। अब यहाँ पे देखिए आगे हम आते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि multiplying numerator and denominator by -1 minus cos A. देखिए आपको जो है मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, गुना करना है हर अंश और हर में दोनों में, किससे, 1 माइनस कॉस ए से। तो चलिए देखते हैं आगे। यहाँ पे देखिए मल्टीप्लाई किया गया है और इस तरह से जो है आपका यहाँ पे मल्टीप्लाई करके और सोल्व किया गया है। तो देखिए फार्मूला में लाने के लिए आपको ऐसा करना पड़ा। अगर खैर ये कट जाता है तो कोई फ़र्क भी नहीं पड़ेगा और आपका काम भी हो जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पे साइन स्क्वायर ए हो जाएगा और 1 माइनस कॉस ए RHS हो जाएगा यहाँ पे प्रूव्ड, ठीक है। तो इस तरह से आप प्रूव कर लीजिएगा। चलिए देखिए 45 नंबर है, कंस्ट्रक्शन है दोस्तों, इसमें देखिए आपको बनाना पड़ेगा, बनाइएगा, ठीक है। चलिए मैं आपको आगे लेकर के आता हूँ। देखिए एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, VVI question है दोस्तों, आप इसको पढ़ लीजिएगा। इस तरह का क्वेश्चन आगे मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। सेम क्वेश्चन सोल्व कराया हूँ पिछले सेट में, आप वहाँ जा कर के देखिए। वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल <clears throat> निकालना है, देखिए यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से देखिए अब आपका खंड जो डी है, सेक्शन डी, द्विघात समीकरण 2x² plus x minus 6 का विविधकर मूलों की प्रकृति तथा, देखिए दोस्तों ये जो क्वेश्चन होता है इस तरह का, सारे क्वेश्चन जो होते हैं आपका इम्पोर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो प्लीज़ आप देखिएगा।
कि यहाँ पे देखिए क्या है कि आपका जो सॉल्यूशन है यहाँ पे देख लीजिए 2x² plus ये तो दिया हुआ है, a का वैल्यू कितना है 2 है, b का वैल्यू कितना है 1 है और c का वैल्यू -6 है। तो d निकालते हैं, सबसे पहले विविधकरण निकालते हैं, b² minus 4ac, 1 b का वैल्यू कितना है 1 का स्क्वायर 4ac, a का वैल्यू कितना है 2 और c का वैल्यू -6, तो माइनस माइनस प्लस ना हो जाएगा। तो देखिए 4 दूना 8, 8 दूना 8 6 48, तो 1 प्लस 48 करेंगे तो 49 आ जाएगा। चलिए आगे आते हैं। तो ये जो आपका फार्मूला हुआ यानी कि क्या आया आपका d है ना, d greater than 0, ठीक है, d है greater than, d greater than 0 आ गया, यानी कि 0 से बड़ा है d। तो इस समीकरण के वास्तविक और असमान मूल होंगे, ठीक है। क्या होगा, समीकरण के दो वास्तविक और असमान मूल होंगे, ठीक है, दो वास्तविक होगा लेकिन असमान होगा। चलिए अब यहाँ पे देख लीजिए ये जो किया गया है इस तरह से, तो आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं। देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, मूल निकालने का जो फार्मूला है minus b plus minus under root d by 2a। तो आप ऐसे निकालेंगे इसको, <clears throat> b का वैल्यू आपको रखना होगा, क्या रखना होगा, 1 रखना होगा, minus plus minus under root d, d का वैल्यू कितना है 49 है, तो इस तरह से आप निकाल लेंगे बाई 2a, 2a का वैल्यू कितना है 1 है, ठीक है। <clears throat> तो देखिए क्या आ जाएगा, -1 प्लस माइनस ये √7 है तो कितना आ जाएगा, 7 आ जाएगा, और ये क्या हो जाएगा 2 हो जाएगा। तो देखिए आप एक बार ऐसे कीजिएगा, उधर जगह नहीं है, इधर हम लिख रहे हैं, तो यहाँ पे एक बार -1 प्लस अगर हम 7 लेते हैं बाई 2 लेते हैं तो ये मेरा आ जाता है माइनस कितना, सॉरी 6 आ जाएगा, 6 बाई कितना आ जाएगा 2, तो 2 3 जा 6, तो एगो तो हमको 3 मिल गया। अब फिर देखते हैं, जगह नहीं है दोस्तों, मैं फिर से इसको मिटा लेता हूँ। <clears throat> अब देखिए अगला <clears throat> को हम सोल्व करते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। देखिए फिर मैं सोल्व कर रहा हूँ, क्या आया था, मिनट, -1 था और प्लस माइनस 7 था और बाई 2 था, यही था ना। तो एक बार -1 और एक बार -7 हम लेंगे <clears throat> और बाई 2, तो -8 बाई क्या आ जाएगा 2 आ जाएगा, ये कट जाएगा, कट करके -4 आ जाएगा, क्या आ जाएगा। तो देखिए आपको x का वैल्यू जो मूल जो है वो क्या क्या मिल गया। पहले क्या आया था, तो पहले आपका आया था 6 आया था और फिर आ गया -4, तो 6 - 4 आंसर हो जाएगा। इस तरह से आप सोल्व कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये थोड़ा सा ठीक नहीं है, द्विघाती सूत्र का उपयोग करके ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो ये यहाँ से इसको आप इस तरह से नहीं कीजिएगा। चलिए आगे आता हूँ। अब देखिए एक नदी का पुल है और ये अच्छे से किया हुआ है, आप इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अगर आपको प्रॉब्लम आता है तो आप हमें कमेंट में बताएंगे, आपको वहाँ मैं समझाऊंगा, और नहीं तो फिर बोर्ड में बना करके बताऊंगा। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा दोस्तों, इसलिए मैं जल्दी जल्दी में कर रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। आपको जो समझ में आएगा ठीक है, नहीं समझ में आएगा आप कमेंट करके बताइए, ठीक है, मैं आपके लिए हेल्प करूँगा। देखिए ये क्या दिया हुआ है यहाँ पे, आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो है इम्पोर्टेंट है। ये पाइथागोरस प्रमेय है, VVI है ये, ठीक है। तो आप याद कर लीजिए, ये सारे चीज़ को बना लीजिए, समझ लीजिए। तो देखिए आपका जो आप आगे का जो क्वेश्चन है 49 नंबर, उस पर मैं आता हूँ। देखिए ये प्रूफ किया हुआ है इस तरह से, और नहीं तो आप <clears throat> कर सकते हैं बर्मा से भी आप प्रूफ, ठीक है, बर्मा से करके देख लीजिएगा। अब ये देखिए आपका यहाँ पे एक शंकु के छिन्नक की तिर्यक ऊंचाई 4 सेंटीमीटर है, ठीक है। और ये देखिए इस तरह से यहाँ पे देखिए 49 नंबर में है आपका शंकु के छिन्नक का, है ना, ऊपरी सिरे की परिधि 18 सेंटीमीटर है। तो आप इस तरह से कर लेंगे, R1 निकाल लेंगे, R2 निकाल लेंगे, ठीक है, निचले सिरे की परिधि, तो आपका 48 सेंटीमीटर आ जाएगा दोस्तों, आप देख लीजिएगा। चलिए यहाँ पे बहुलक ज्ञात करना है, तो बहुलक के लिए देखिए आपको यहाँ पे F0, F1 है ना, F2, CF सारा चीज़ बता दिया गया है, और इनका वैल्यू जो है आपको निकाल करके बताया गया है, वर्गमाप भी आपको निकाला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे सारा चीज़ को बता दिया गया है, और यहाँ पे बहुलक देखिए इस तरह से फार्मूला आप लिख करके इसको सॉल्व कर लेंगे, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, ठीक है। तो इस तरह से सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों, आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी किसी भी तरह का अगर परेशानी होगा तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। ये PDF जो है उतना अच्छा से सॉल्व नहीं किया हुआ है, ठीक है, क्योंकि देखिए जल्दी जल्दी में जो है पूरा सॉल्व कर पाना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है, इसलिए दोस्तों आप बुरा नहीं मानिएगा। मैं बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ सारा चीज़, लेकिन मेरे पास अभी थोड़ा सा प्रॉब्लम है, बोर्ड का प्रॉपर सेटिंग नहीं है, लॉकडाउन की वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम चलती है, तो बोर्ड का सेटअप नहीं किया हूँ। तो प्लीज़ दोस्तों आप इस वीडियो को अगर आपको पसंद आता है तो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और लाइक कर दीजिए। Thanks, जय हिंद।